ये देखिए बेटा, ये रिवर की जर्नी शो करने के लिए मैंने एक ये आपके लिए छोटा सा डायग्राम बनाया है। ये है माउंटेन्स। माउंटेन्स पर ये देखिए बेटा, ये है आइस या स्नो के ग्लेशियर्स। और जब ये ग्लेशियर्स सन की हीट से मेल्ट होते हैं तो ये रिवर की फॉर्म ले लेते हैं। तो जहाँ से रिवर स्टार्ट होती है उस स्टार्टिंग पॉइंट को हम कहते हैं सोर्स। ठीक है, तो सोर्स में से रिवर निकली, ग्लेशियर से रिवर निकली और बहते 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 ये देखिए प्लेन्स में से होते हुए ये, ये समंदर में मिलेगी। लेकिन बेटा समंदर में मिलने से पहले एक बहुत ही ख़ास बात होती है रिवर के साथ। ये मैंने गंगा रिवर का एग्जाम्पल लिया है। बेटे जब कोई भी रिवर किसी भी सी या ओशन में मिलती है तो उसकी जो स्पीड है, उसके जो बहने की स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है और इसी वजह से वो जहाँ जहाँ भी उसको जगह मिलती है वो वहाँ पर फैलना शुरू कर देती है छोटी छोटी रिवर्स की फॉर्म में। इस तरह से पूरी की पूरी नदी इकट्ठा ही समंदर में नहीं गिरेगी। समंदर में मिलने से पहले वो छोटी छोटी बहुत सारी छोटी छोटी नदियों में ऐसे डिवाइड हो जाती है क्योंकि उसकी स्पीड बहुत कम हो जाती है और दूर से देखने में हमें ये ट्रायंगल की तरह लगती है। और जिस पॉइंट पर वो समंदर से मिलती है उस पॉइंट को कहते हैं माउथ। तो स्टार्टिंग पॉइंट को कहते हैं सोर्स और जहाँ पर वो समंदर से मिलती है उसे कहते हैं माउथ। तो जहाँ बेटा रिवर समंदर से मिलती है तो माउथ में वो बनाती है ये ट्रायंगल फॉर्मेशन जिसे कहते हैं डेल्टा। ठीक है, अब ये गंगा रिवर जब बे ऑफ बंगाल में मिलती है तो वो ये डेल्टा बनाती है और इस डेल्टा का नाम है सुंदरबंस डेल्टा। अब बेटा आपको पता होना चाहिए कि सुंदरबन डेल्टा वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेल्टा है, biggest delta of the world Sundarbans. ठीक है, और ये कहाँ है? वेस्ट बंगाल में। गंगा रिवर से बनता है जब वो बे ऑफ बंगाल में मिलती है। ठीक है, आपको पता होना चाहिए largest delta in the world is Sundarban delta और वो वेस्ट बंगाल में है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा, आपको इसको याद रखना चाहिए। अब इसके बाद आता है बेटा हमारा next source of water underground water. बेटा अंडरग्राउंड वाटर आपको समझाया मैंने अभी। जहाँ जहाँ पर ये अर्थ के ऊपर आता है वहाँ पर स्प्रिंग्स बन जाते हैं। इसी तरह से डेजर्ट एरिया में, रेगिस्तान में जहाँ पर ये नेचुरल स्प्रिंग्स बने होते हैं, जहाँ पर धरती के नीचे से, अर्थ के नीचे से पानी ऊपर आ जाता है, उसे हम कहते हैं ओएसिस। तो ओएसिस जो है वो सिर्फ डेजर्ट्स में ही पाए जाते हैं। क्या अदरवाइज अंडरग्राउंड वाटर को निकालने के लिए हम लोग हैंड पंप्स, ट्यूबवेल्स और कुएँ यानी कि वेल्स का इस्तेमाल करते हैं। अब ये देखिए बेटा, ट्यूबवेल कैसे काम करता है? इलेक्ट्रिसिटी से। ट्यूबवेल में इलेक्ट्रिक पंप या मोटर लगाई जाती है जिससे अंडरग्राउंड वाटर जो है वो बाहर आता है और उसे हम यूज़ करते हैं। दूसरा तरीका है हैंड पंप्स का। हैंड पंप से भी हम अंडरग्राउंड वाटर को बाहर निकाल सकते हैं और उसको ड्रिंकिंग के लिए या अपने घर के बाकी कामों के लिए यूज़ कर सकते हैं। कई जगह पे हमने बहुत गहरे गहरे वेल्स, कुएँ भी खोदे जाते हैं ताकि हम वो पानी यूज़ कर सकें। और जहाँ पर भी ऐसे बेटे कुएँ खोदे जाते हैं उनको कवर रखा जाता है ताकि उनका जो पानी है वो ड्रिंकिंग के लिए सेफ रहे। अब बेटा ओशंस और सीज हैं तो ये भी सोर्सेज ऑफ वाटर, लेकिन इनका पानी कैसा है? Salty. Oceans are large water bodies, बहुत बड़ी बड़ी वाटर बॉडीज़ को हम ओशंस कहते हैं। सी, समंदर भी बहुत बड़े बड़े वाटर बॉडीज़ हैं, लेकिन ओशन से थोड़ा सा छोटे। ओशंस होते हैं महासागर और सी होते हैं सागर, ठीक है। लेकिन इनका पानी क्योंकि सॉल्टी होता है इसलिए उसे हम यूज़ नहीं कर सकते। समंदर के पानी में बेटा बहुत सारे सॉल्ट्स मिले रहते हैं जो कि उसे पीने के लिए अनफिट कर देते हैं। तो अगर हम समंदर का पानी एक गिलास भी पी ले तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है, इवन के डेथ भी हो सकती है। तो ये बेटा हमने सोर्सेज ऑफ वाटर आज बहुत डिटेल में स्टडी किए, बाकी हम कल करेंगे।